पिशले एपिसोड जगजग के राम में हमने भगवान राम की सनातन में महत्ता पर चाप्चा की आईए आज राम की नगरी आयोध्या के महत्तों की बात करते हैं सब जगजग के राम की आयोध्या नगरी वो नगरी जिसका इतिहास स्वयम इतिहास से भी पुराना है प्राचीन से लेकर अरवाचीन साहित्त में राम से आयोध्या का संबंद स्थापित हुआ है अथर वेद के अनुसार अष्ट चक्रा नवद्वारा वेदानाम पूर योध्या अर्थात आठ चक्र और नौ द्वारों वाली आयोध्या देवताओं की नगरी बतलाई गई है प्राचीन काल में कौशल प्रदेश में महा प्रतापी सूर्य वंश का शासन था जिनकी राजधानी थी अयोध्या इस महान वंश में एक्षवाकू, दिलीप, भागीरत और रगू जैसे महाबीर राजाओं ने राज किया इसी प्रतापी अयोध्या में त्रेता युग में महाराज दशुरत के घरजन में श्री राम रामचंद्र ने सुदूर दक्षन तक सनातन का प्रसार किया और वनवास से लोटकर अयोध्या में ही राम राज्य स्थापित किया अयोध्या महाप्रतापी राजाओं की नगरी रही तो साथ ही भारत की सांस्कृतिक राजधानी भी रही सदियों से अयोध्या भगवान राम से जुड़ी भारतिय जन्मानस की आस्था का कींद्र बनी रही है सदियों से चली आ रही 84 कोसी परिक्रमा अयोध्या से जुड़े जन्मानस की शृध्धा का ही प्रतीक है पाथ सदी पहले जब विदेशी आकरानताओं ने श्री राम जन्म भूमी का विध्वन्स किया तब अयोध्या का वनवास शुरू हुआ ऐसा वनवास जिसमें इस नगरी ने अपने आराध्या शृरी राम को टेंट के नीचे देखा बर्शोतक अयोध्या इस प्रितीक्षा में रही कि कब उसके साथ न्याय होगा जन्म भूमी पर वन भावध्यमंदिर अयोध्या के इस वनवास की समाप्ती का ही प्रमाण है और इस बात को सिद्ध करता है कि अयोध्या वही नगरी है जिसे युद्ध में जीता नहीं जा सकता अगले एपिसोड में हम आपको बताएंगे कि आयुध्य में ही राम मंदिर का निर्मान होना क्यों ज़रूरी था तब तक के लिए जैशीरा